हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल के दिन भी बहुत सारे वीडियोज आए हैं, उन सभी वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, तो चाहो तो आप उन वीडियोज़ को भी स्टडी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे आने वाला जो नेक्स्ट हफ्ता है, जो कि हम लोग कहते हैं यूजुअली मार्केट पाँच दिन चलता है, सैटरडे संडे तो क्लोज रहता है, बट इस हफ्ते की अगर हम लोग बात करें बाजार बहुत ही शॉर्ट रहने वाला है, कम दिन यहाँ पे बाजार ओपन रहने वाला है, क्योंकि दो हम लोगों को बैक टू बैक छुट्टी देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे चेक कर लेते हैं कौन से दिन यहाँ पे छुट्टी रहेगी। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं अप्रैल की अगर मैं बात करूँ fourteen and fifteen Thursday Friday back to back, उसके बाद सैटरडे संडे, मतलब चार दिन बाजार लगातार यहाँ पे क्लोज रहने वाला है। So Monday Tuesday Wednesday that's it, तीन ही दिन इस वक्त अगर हम लोग बात करें बहुत ही छोटा सा मार्केट हम लोग को इस वक्त यहाँ पे इस हफ्ते देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। देन अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट, इसमें आप देख सकते हैं अप्रैल में ये दो ही छुट्टी है। उसके बाद अगर हम लोग मई की बात करें तो एक ही छुट्टी मई में आने वाली, तो उसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। सो चलिए, ये तो पता चल गया कि इस हफ्ते पाँच दिन में से तीन दिन ही बाजार चलने वाला है। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर। पहले कि बाजार का माहौल क्या चल रहा है, तो माहौल की अगर हम लोग बात करें तो एमपीसी की बैठक आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। एमपीसी की बैठक में कोई भी रेट में हम लोग को बदलाव होते हुए देखने को नहीं मिला है। इससे रिलेटेड मैंने वीडियो भी बनाया था, आप लोगों को बताया था कि रेपो रेट चेंज नहीं हुआ है, मतलब उसका अर्थ क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट चेंज नहीं हुआ, मतलब सी आर आर की अगर हम लोग बात करें, एस एल आर की बात करें, राइट, सारी चीज़ें आप लोगों को टर्म टू टर्म मैंने आप लोगों को यहाँ पे समझा दिया। अगर आप वो भी वीडियो नहीं देखा है आप लोग चाहो तो यहाँ पे देख सकते हो, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। सो एमपीसी की बैठक में हम लोग कह सकते हैं अकोमोडेटिव स्टैंड भी आरबीआई ने यहाँ पे कंटिन्यू रखा हुआ है। एंड इस सारी चीज़ों को अगर हम लोग जोड़कर देखें तो बाजार ने इस जो आउटकम था उसको हम लोगों को पॉजिटिव रिस्पांस देते हुए देखने को मिला। एंड जो क्लोजिंग थी हम लोगों को यहाँ पे डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी में पॉजिटिव ही क्लोजिंग देखने को यहाँ पे मिली थी। सो, अभी आ जाते हैं ये आने वाला जो नेक्स्ट हफ्ता रहेगा उसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर है जिसके ऊपर हम लोगों ने फोकस रखना चाहिए। सबसे पहला इंपॉर्टेंट ट्रिगर है दोस्तों, जो कि है आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे कंपनीज के मार्च क्वार्टर के अर्निंग का जो नंबर रहता है, जो सीजन रहता है, वो अभी स्टार्ट होने वाला है। आप सभी लोगों को पता है कि एज अ फंडामेंटल एनालिसिस अगर आप लोग एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो हम लोगों के लिए क्वार्टर के नंबर कितने इंपॉर्टेंट रहते हैं, क्योंकि कंपनी का जो भी परफॉर्मेंस रहता है वो सब कुछ हम लोग को पता चल जाता है इन क्वार्टर के नंबर्स के हिसाब से। कोई स्टॉक सौ परसेंट भाग रहा है, दो सौ परसेंट भाग रहा है, क्या वो वैलिड है? तो वो सारी चीज़ें हम लोग को पता चल जाती है नंबर्स के हिसाब से। सो अगर हम लोग बात करें ये जो हफ्ता रहने वाला है आईटी कंपनीज के नंबर्स के हिसाब से ज़्यादा पॉपुलर रहेगा। आईटी बैंक्स की अगर हम लोग बात करें, सबसे पहले तो धमाकेदार शुरुआत होने वाली है कल से ही। अगर हम लोग बात करें इलेवेंथ अप्रैल से ही, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है टीसीएस अपने नंबर प्रेजेंट करने वाला है। देन अगर हम लोग तेरह अप्रैल की बात करें तो इन्फोसिस, ये दो दिग्गज आईटी की कंपनियां इस हफ्ते नंबर पेश करते हुए देखने को मिलने वाली है। देन अगर हम लोग प्राइवेट बैंक्स की बात करें, HDFC bank, ICICI Prudential life की अगर इंश्योरेंस की बात करें तो इनके नंबर्स हम लोग को सैटरडे के दिन सिक्सटीन अप्रैल को देखने को मिलने वाले हैं। सो बताने का मकसद क्या है दोस्तों, क्वार्टर के नंबर स्टार्ट हो चुके हैं और ये सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट होता है, क्योंकि मैंने आप लोगों को कहा कि हमारा इंडेक्स से कोई लेना देना नहीं, इंडेक्स तो चलता ही रहेगा। हमारा लेना देना है कंपनी के इंडिविजुअल परफॉर्मेंस से। अगर आपकी कंपनी इंडिविजुअली अच्छा कर रही है, इवन दो इंडेक्स वो मूव भी नहीं किया, आपका कंपनी अच्छा रिटर्न्स आपको देके चला जाएगा। और अगर आपने कोई घटिया कंपनी अपने पोर्टफोलियो में रखी है, चाहे वो इंडेक्स निफ्टी कल एक लाख का भी हो जाए, फिर भी आपको रिटर्न्स नहीं मिलेंगे। तो इसलिए इंडिविजुअल कंपनी का परफॉर्मेंस देखना ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर होने वाला है। तो क्वार्टर के जो नंबर्स है वो हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को मिलेंगे। एंड आप देख सकते हैं आगे कौन कौन से कंपनी के नंबर है, बिरला टायर्स है, डेल्टा कॉर्प है, राइट। उसी के साथ साथ आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो आनंद राठी वेल्थ की बात करें, लास्ट वक्त इनके नंबर्स अच्छे थे, मुझे आज भी याद है, मैंने नोट करके रखा था। डेन नेटवर्क है, आलोक इंडस्ट्री है। तो अभी ये तो सिलसिला अभी स्टार्ट यहाँ पे होने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो inflation and industrial output, yes CPI की अगर हम लोग बात करें, consumer price index inflation, so इसका डेटा अभी हम लोग को देखने को मिलने वाला है। कब आने वाला है? ट्यूसडे के दिन आने वाला है। अगर हम लोग आरबीआई की बात करें तो आप सब लोगों को पता है आरबीआई भी इसके ऊपर खास फोकस यहाँ पे बना के रखने वाला है। एंड, uh, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि अभी का जो एमपीसी की बैठक हम लोगों ने यहाँ पे देखी थी, तो आरबीआई ने भी जो उनका इन्फ्लेशन का जो फोरकास्ट है वो भी उन्होंने इंक्रीज कर दिया समवेयर अराउंड 5.7% के आसपास। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो जो ग्रोथ थी वो भी उन्होंने एस्टिमेट यहाँ पे लो कर दिया 7.2%। एंड ये सारी चीज़ें उन्होंने जो फोरकास्टिंग यहाँ पे की है वो ये अजम्पशन के ऊपर की है कि क्रूड ऑयल 100 बैरल के आसपास रहेगा, 100 डॉलर के आसपास रहेगा प्रति बैरल, राइट। अगर क्रूड ऑयल यहाँ पे महंगा हो जाता है तो ये सारी फोरकास्टिंग इन्फ्लेशन भी इंक्रीज हो जाएगा एंड जो ग्रोथ है वो भी डिक्रीज यहाँ पे शायद से हो सकता है। ये डिपेंड करता है क्योंकि रशिया एंड यूक्रेन का जो टेंशन किस हद तक जाएगा उसके हिसाब से ये सारी चीज़ें ऑयल की तो दाम की अगर हम लोग बात करें इन्हीं फैक्टर के ऊपर डिपेंड करती है। सो आरबीआई भी इन्हीं के ऊपर फोकस फिलहाल तो बनाकर रखा हुआ है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो जो फोकस रहेगा, जैसे मैंने कहा कि ऑयल प्राइजेस के ऊपर ही रहेगा कि कैसा परफॉर्मेंस चल रहा है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया ऑयल प्राइजेस तो पूरा रशिया वर्सेस यूक्रेन से ही गिरा हुआ है, तो इसीलिए आप लोगों ने रशिया एंड यूक्रेन का जो टेंशन है उसके ऊपर भी फोकस रखना चाहिए। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें फिलहाल का क्या नया अपडेट चल रहा है तो देखा गया तो बातचीत तो यहाँ पे चल रही है, पर जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि अगर बातचीत एक सिटिंग में अगर सब कुछ मसला हल हो जाता तो वॉर जैसी स्थिति ही नहीं आती। सो डेफिनेटली टाइम यहाँ पे लगेगा। फिलहाल की अगर हम लोग बात करें यूक्रेन को हथियार प्रोवाइड करने का काम यूएस यूके यहाँ पे उनका जारी है, क्योंकि ऑब्वियसली यूक्रेन के पास इतने हथियार है नहीं, कैसे वो खुद को डिफेंड करेंगे। सो इसीलिए हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि रशिया का ये जो वॉर है वो और भी लंबा यहाँ पे चल सकता है। एंड नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो जो एक्सपेक्टेशन रशिया ने किया था कि वो फटाफट यहाँ पे चीज़ों को हासिल करेंगे, खास करके जो यूक्रेन की जो कैपिटल है कीव को वो फटाफट यहाँ पे कैप्चर कर लेंगे, ये उन्हीं के स्टेटमेंट थे। बट बाद में हम लोगों ने देख लिया कि प्रैक्टिकली तो वैसा पॉसिबल होते हुए देखने को नहीं मिला है। सो इसलिए रशिया भी हम लोग को थोड़ा सा सोच समझ कर कदम उठाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, क्योंकि ये जो वॉर्स देखने को यहाँ पे हम लोग को मिल रहे हैं, इसका जो फ़ायदा है वो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं थर्ड पार्टी उठाते हुए देखने को मिल रहा है, जिसमें अमेरिका सबसे टॉप नंबर पे है, ये भी हर किसी को यहाँ पे पता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो ग्लोबल डेटा पॉइंट्स, यस दुनिया भर के भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, फैक्टर्स है जिसके ऊपर बाजार का फोकस रहेगा। जैसे कि अगर हम लोग बात करें अमेरिका का इन्फ्लेशन का नंबर है वो आप लोगों को ट्यूसडे के दिन रिलीज होते हुए देखने को मिलेगा। सो ये देखना एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर रहेगा। एंड नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें यूरोपियन सेंट्रल बैंक की अगर हम लोग मॉनेटरी पॉलिसी की बात करें, उसका आउटकम हम लोग को अनाउंस होते हुए देखने को मिलेगा थर्सडे को। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि इन ये दो फैक्टर है इंटरनेशनली। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, वैसे तो रशिया यूक्रेन भी इंटरनेशनली है, बट अगर हम लोग डेटा के हिसाब से बात करें तो ये दो इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिनके ऊपर आप लोगों ने फोकस बना के रखना चाहिए। देन दोस्तों अगर हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे बात करें F I S and D I S की activity, yes F I S वापस अपने पुराने मोड पे यहाँ पे एक्टिवेट हो चुके हैं, हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं। नेट सेलिंग देखने को मिल रहा है लगभग साढ़े चार हज़ार करोड़ के आसपास। शुरुआत जो थी first April, fourth and fifth बहुत ही अच्छी तरीके से ये जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें एफ I S ने बाइंग कर रुख यहाँ पे शुरुआत में तो रखा था, बट बाद में जो उन्होंने बिकवाली की है और खास करके सेवन्थ अप्रैल को जो की है वो आप लोग देख सकते हैं। मतलब अभी भी जो प्रेशर है वो एफ I S की ओर से देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट साइमल्टेनियसली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं डी I S बहुत ही स्ट्रांगली खड़े हैं। मतलब यहाँ पे एफ I S ने साढ़े चार हज़ार करोड़ का माल बेचा, बट यहाँ पे डी I S ने लगभग चार हज़ार करोड़ का माल खरीदा भी है। तो इसके चलते जैसे कि आपको पता है कि डी I S के पास बहुत ज़्यादा पावर यहाँ पे आ चुकी है, इसलिए इतना ज़्यादा सेलिंग होने के बावजूद भी इंडियन मार्केट इतना ज़्यादा गिरा नहीं है। सो ये भी एक पॉजिटिव बात है जो कि हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे डॉलर टू I N R, अभी भी हम लोग कह सकते हैं डॉलर अभी स्ट्रांग धीमे धीमे होते हुए देखने को मिल रहा है, लगभग 76 के आसपास यहाँ पे इंडियन रुपी देखने को मिल रहा है। गोल्ड की बात करें 54 के आसपास हम लोग को जाते हुए देखने को मिल रहा है। देन अगर क्रूड ऑयल की बात करें, ऑलरेडी चेक कर चुके हैं 100 के आसपास ये डब्ल्यू टी I भी सिमिलर वे 100 के आसपास देखने को मिल रहा है। ऑप्शन चेन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जैसे कि आपको पता है फ्लक्चुएटिंग मैनर में चेंज होता रहता है, बट क्लोजेस्ट जो सपोर्ट लेवल है वो सत्रह सात सौ का देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मैं एक बार वापस चेक कर लेता हूँ, यस सत्रह सात सौ ही यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रहा है, एक अच्छा खासा सपोर्ट है। और सत्रह सात सौ अगर ब्रेक भी हो गया तो सत्रह छः सौ पे भी एक बहुत ही बड़ी दीवार यहाँ पे हम लोग को बिल्ट होते हुए देखने को मिल रही है, राइट। वैसे अगर हम लोग रेसिस्टेंस की बात करें तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, if I am not wrong eighteen thousand, yes eighteen thousand पे बहुत ही अच्छा खासा रेसिस्टेंस भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो सत्रह सात सौ या फिर अगर आप चाहो तो 600 भी पकड़ लो और 18,000 इस रेंज में हम लोग को मार्केट फिलहाल ट्रेड करते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। मैं अगेन कह रहा हूँ ये आज की स्थिति है, कल क्या होगा वो डिपेंड करता है सिचुएशन के हिसाब से। ये रेसिस्टेंट भी ब्रेक हो जाते हैं, सपोर्ट भी ब्रेक हो जाते हैं, डिपेंड करता है मार्केट की सिचुएशन कैसी चल रही है। बट येस, अगर समुंदर शांत रहा, समुंदर शांत रहा मतलब मार्केट में कोई अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ नहीं आ गई, नॉर्मल नॉर्मल मार्केट चलेगा क्योंकि हार्डली तीन ही दिन चलने वाला है। सो समुंदर अगर शांत रहा तो ये 300-400 पॉइंट के रेंज में ही बाजार यहाँ पे फिलहाल ट्रेड करते हुए देखने को भी मिल सकता है। सो हम तो इन्वेस्टर हैं, बट स्टिल आप लोगों को एक छोटा मोटा अपडेट।